कि कांग्रेस का हाथ नहीं था, कांग्रेस पूरी की पूरी कांग्रेस इन्वॉल्व थी 1984 के जेनोसाइड में। जो दिल्ली में हुआ, जो देश में हुआ, उसमें पूरी की पूरी कांग्रेस इन्वॉल्व थी। और कांग्रेस नहीं, तत्कालीन प्रधानमंत्री, आज के कांग्रेस के अध्यक्ष rahul Gandhi जी के पिताजी श्रीमान राजीव गांधी, वो भी 1984 के अंदर जो कत्लेआम हुआ उसके अंदर इन्वॉल्व थे। आप लोगों को ध्यान होगा, राजीव गांधी जी ने तब कहा था, जब बड़ा पेड़ गिरता है तो धरती हिलती है। देश के प्रधानमंत्री, तत्कालीन पार्टी कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष, आज के rahul Gandhi जी के पिताजी ने कहा, जब बड़ा पेड़ गिरता है तो धरती हिलती है। इसका मतलब यह था कि वो जो 84 में कत्लेआम हुआ उसको वो जस्टिफाई कर रहे थे, उस पर माफी नहीं मांग रहे थे, उस पर एक्शन की बात नहीं कर रहे थे, उसको वो जस्टिफाई कर रहे थे। और आज कैप्टन साहब ने कहा, सज्जन कुमार, टाइटलर, भगत, धर्मदास शास्त्री, एक लंबी लिस्ट है, किसका, कमलनाथ, एक लंबी लिस्ट है। ये इंडिविजुअल्स इन्वॉल्व थे। मैं पूछना चाहता हूं, ये इंडिविजुअल्स कौन थे? ये कोई पार्टी क्या कोई कागज पेन होती है या कोई होर्डिंग होता है या कोई बोर्ड होता है? पार्टी नेताओं के कार्यकर्ताओं को मिलकर एक पार्टी बनती है। जब पार्टी के ये नेता इन्वॉल्व थे तो इनके साथ की इनकी टोलियां, इनकी इनके पार्टी के जो कार्यकर्ता थे वो इन्वॉल्व थे नहीं थे? मुझे लगता है कि कांग्रेस पार्टी जो सिखों को जख्म 1984 का मिला हुआ है, पूरी कांग्रेस पार्टी, उसमें rahul Gandhi हो, बेशक वो चिदम्बरम साहब हो, बेशक वो कैप्टन अमरिंदर सिंह हो, वो सबके सब उस पर नमक लगा रहे हैं।